BEST 51 Quotes आपकी जिंदगी बदल देंगे महात्मा गांधी के ये इक्यावन अनमोल विचार। मेरा धर्म सत्य और अहिंसा पर आधारित है। सत्य मेरा भगवान है, अहिंसा उसे पाने का साधन। चलिए सुबह का पहला काम ये करें कि इस दिन के लिए संकल्प करें कि मैं दुनिया में किसी से नहीं डरूंगा। नहीं, मैं केवल भगवान से डरूं। मैं किसी के प्रति बुरा भाव न रखूं। मैं किसी के अन्याय के समक्ष झुकूं नहीं। मैं असत्य को सत्य से जीतूं और असत्य का विरोध करते हुए मैं सभी कष्टों को सह सकूं। भूल करने में पाप तो है ही, परंतु उसे छुपाने में उससे भी बड़ा पाप है। भविष्य में क्या होगा, मैं यह नहीं सोचना चाहता। मुझे वर्तमान की चिंता है। ईश्वर ने मुझे आने वाले क्षणों पर कोई नियंत्रण नहीं दिया है। मैं हिंदी के जरिए प्रांतीय भाषाओं को दबाना नहीं चाहता, किंतु उनके साथ हिंदी को भी मिला देना चाहता हूँ। अपनी गलती को स्वीकारना झाड़ू लगाने के समान है, जो धरातल की सतह को चमकदार और साफ कर देती है। केवल प्रसन्नता ही एकमात्र इत्र है जिसे आप दूसरों पर छिड़कें तो उसकी कुछ बूंदें अवश्य ही आप पर भी पड़ती हैं। जो समय बचाते हैं वे धन बचाते हैं और बचाया हुआ धन कमाए हुए धन के बराबर है। व्यक्ति अपने विचारों से निर्मित एक प्राणी है, वह जो सोचता है वही बन जाता है। काम की अधिकता नहीं, अनियमितता आदमी को मार डालती है। गुलाब को उपदेश देने की आवश्यकता नहीं होती है, वह तो केवल अपनी खुशी बिखेरता है। उसकी खुशबू ही उसका संदेश है। श्रद्धा का अर्थ है आत्मविश्वास और आत्मविश्वास का अर्थ है ईश्वर में विश्वास। कुछ लोग सफलता के केवल सपने देखते हैं, जबकि अन्य व्यक्ति जागते हैं और कड़ी मेहनत करते हैं। सुख बाहर से मिलने की चीज नहीं, मगर अहंकार छोड़े बगैर इसकी प्राप्ति भी होने वाली नहीं। अहिंसा ही धर्म है, वही जिंदगी का एक रास्ता है। जिस दिन प्रेम की शक्ति शक्ति के प्रति प्रेम पर हावी हो जाएगी, दुनिया में अमन आ जाएगा। दुनिया में ऐसे लोग हैं जो इतने भूखे हैं कि भगवान उन्हें किसी और रूप में नहीं दिख सकता सिवाय रोटी के रूप में। चिंता से अधिक कुछ और शरीर को इतना बर्बाद नहीं करता और वह जिसे ईश्वर में थोड़ा भी यकीन है उसे किसी भी चीज के बारे में चिंता करने पर शर्मिंदा होना चाहिए। स्वयं को जानने का सर्वश्रेष्ठ तरीका है स्वयं को औरों की सेवा में डुबो देना। आप तब तक यह नहीं समझ पाते कि आपके लिए कौन महत्वपूर्ण है जब तक आप उन्हें वास्तव में खो नहीं देते।
प्रेम की शक्ति दंड की शक्ति से हजार गुनी प्रभावशाली और स्थायी होती है। जब तक गलती करने की स्वतंत्रता न हो, तब तक स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं है। पाप से घृणा करो, पापी से प्रेम करो। आज़ादी का कोई अर्थ नहीं है यदि इसमें गलतियां करने की आज़ादी शामिल न हो। डर शरीर का रोग नहीं है, यह आत्मा को मारता है। उफनते तूफान को मात देना है तो अधिक जोखिम उठाते हुए हमें पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़ना होगा। ऐसे जिएं कि जैसे आपको कल मरना है और सीखें ऐसे जैसे आपको हमेशा जीवित रहना है। किसी भी स्वाभिमानी व्यक्ति के लिए सोने की बेड़ियां लोहे की बेड़ियों से कम कठोर नहीं होगी। चुभन धातु में नहीं वरन बेड़ियों में होती है। स्वतंत्रता एक जन्म की भांति है। जब तक हम पूर्णतः स्वतंत्र नहीं हो जाते तब तक हम परतंत्र ही रहेंगे। क्रूरता का उत्तर क्रूरता से देने का अर्थ अपने नैतिक व बौद्धिक पतन को स्वीकार करना है। गर्व लक्ष्य को पाने के लिए किए गए प्रयत्न में निहित है, न कि उसे पाने में। मैं मरने के लिए तैयार हूँ, पर ऐसी कोई वजह नहीं है जिसके लिए मैं मारने को तैयार हूँ। सत्य बिना जन समर्थन के भी खड़ा रहता है। वह आत्मनिर्भर है। सात घनघोर पाप, काम के बिना धन, अंतरात्मा के बिना सुख, मानवता के बिना विज्ञान, चरित्र के बिना ज्ञान, सिद्धांत के बिना राजनीति, नैतिकता के बिना व्यापार, त्याग के बिना पूजा। आप आज जो करते हैं उस पर भविष्य निर्भर करता है। आप मानवता में विश्वास मत खोइए। मानवता सागर की तरह है। अगर सागर की कुछ बूंदें गंदी हैं तो सागर गंदा नहीं हो जाता। तुम जो भी करोगे वो नगण्य होगा, लेकिन यह जरूरी है कि तुम वो करो। हर रात जब मैं सोने जाता हूँ, मैं मर जाता हूँ, और अगली सुबह जब मैं उठता हूँ, मेरा पुनर्जन्म होता है। मेरी अनुमति के बिना कोई भी मुझे ठेस नहीं पहुंचा सकता। दुनिया में ऐसे लोग हैं जो इतने भूखे हैं कि भगवान उन्हें किसी और रूप में नहीं दिख सकता सिवाय रोटी के रूप में। आप मुझे जंजीरों में जकड़ सकते हैं, यातना दे सकते हैं, यहाँ तक कि आप इस शरीर को नष्ट कर सकते हैं, लेकिन आप कभी मेरे विचारों को कैद नहीं कर सकते। दयालुता का छोटा सा कार्य प्रार्थना में झुके हजारों सरों से अधिक शक्तिशाली है। एक विनम्र तरीके से आप पूरी दुनिया को हिला सकते हैं। मैं उसे धार्मिक कहता हूं जो दूसरों का दर्द समझता है। तभी बोलो जब वो मौन से बेहतर हो। गरीबी हिंसा का सबसे बुरा रूप है।
मेरे दोष और मेरी असफलताएं भगवान के उतने बड़े ही आशीर्वाद हैं जितनी कि मेरे सफलताएं और मेरी प्रतिभा, और मैं इन दोनों को उनके चरणों में रखता हूँ। हर इंसान को अपनी शांति अपने अंदर खोजनी होगी और शांति वास्तविक होने के लिए बाहरी परिस्थितियों से अप्रभावित होनी चाहिए। अपने कर्म के फलों से बचने की कोशिश करना गलत और अनैतिक है। कमजोर कभी क्षमा नहीं कर सकता। क्षमाशीलता बलवानों का गुण है। अगर हम दुनिया में वास्तविक शांति चाहते हैं तो हमें इसकी शुरुआत बच्चों से करनी होगी।
Thanks for watching Inspirational Quotes. Subscribe, like and share.